फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। क्या आप जानते हो कि हमारे बच्चे इतना बीमार क्यों पड़ते हैं? देखिए, डॉक्टर्स का कहना है कि बच्चे ना सिर्फ उन चीज़ों की वजह से बीमार पड़ते हैं जिन्हें वो खाते हैं, बल्कि हर उस चीज़ की वजह से भी बीमार पड़ सकते हैं जिसे वो छूते हैं, क्योंकि भाई जर्म्स तो हर चीज़ में है ना। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ दो ऐसे सिंपल बट बहुत ही काम के प्रोडक्ट शेयर करने वाली हूँ जो हमारे बच्चों को बीमार होने से बचा सकते हैं और उनके आसपास की हर चीज़ को साफ़ सुथरा और जर्म फ्री कर सकते हैं। देखिए, बच्चों के लिए जो स्पेशली डिटर्जेंट बनाए जाते हैं ना, उसमें किसी भी तरीके के टॉक्सिन्स नहीं होते हैं और किसी भी तरीके के हार्श केमिकल्स नहीं होते हैं। मतलब ये हार्ड होता है स्टेन्स पे, बट हाँ बहुत ही सॉफ्ट होता है बच्चों के क्लोथ्स पे, जिसकी वजह से बच्चों के जो क्लोथ्स हैं ना, बच्चों के जो कपड़े हैं या जो भी उनके ओढ़ने बिछोने के कपड़े हैं, वो इतने सॉफ्ट होते हैं कि आपके बच्चे को किसी भी तरीके के स्किन रैशेज या स्किन प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। तो मैं तो आपको बोलूँगी, अगर आपका बच्चा पाँच साल से छोटा है तो ज़रूर उसके लिए स्पेशल जो बेबी डिटर्जेंट्स होते हैं उन्हें ट्राई कीजिए।
LuvLap baby laundry detergent की सबसे अच्छी बात यही है कि इसमें किसी भी तरीके के आर्टिफिशियल कलर्स नहीं है, टॉक्सिन फ्री है ये, और इसमें कई तरीके के जो हार्श केमिकल्स होते हैं ना, जैसे फॉस्फेट एंड फ्लोरोसेंस, वो भी नहीं है। ये टफ होता है डर्ट और स्टेन्स पे, बट आपके बच्चे की स्किन के लिए बहुत ही माइल्ड और जेंटल होने वाला है।
हम बात कर रहे हैं बेबी डिटर्जेंट की, तो लोगों के दिमाग में एक सवाल ज़रूर आता है कि क्या ये स्टेन्स निकाल पाता है? बच्चे तो खाते खाते बहुत कुछ कपड़ों पे गिरा लेते हैं, तो क्या ये स्टेन्स को रिमूव कर पाएगा? मैं अगर मेरे बच्चों की बात करूँ तो जी हाँ, वो भी बहुत कुछ गिरा लेते हैं कपड़ों पे, बट ये जो डिटर्जेंट है ना, ये आराम से स्टेन्स को रिमूव कर देता है। बट एक बात मैं हमेशा ध्यान रखती हूँ, जैसे ही मेरे बच्चों के कपड़ों पे कुछ गिरता है ना, तो मैं उस कपड़े को पानी में भिगो के रख देती हूँ, सुखाती नहीं हूँ उसको। मतलब ऐसा नहीं है कि कल खाना गिरा था बच्चों के कपड़ों में और दो दिन तक मैं उसे वॉश ही नहीं करूँगी, मैं उसे भिगा देती हूँ और इंस्टेंटली जब आप धोते हो ना तो आराम से स्टेन्स रिमूव हो जाते हैं बिना किसी टेंशन के। अब बात करती हूँ आपसे सेकंड प्रोडक्ट की, जो कि मेरे बहुत काम आता है। ये है लिक्विड क्लिनजर। इससे आप बच्चों के कपड़ों को छोड़ के बच्चों से रिलेटेड सब कुछ धो सकते हो, मतलब सब कुछ, जो भी चीज़ वो खा रहे हैं वो भी, और जिन चीज़ों पे वो हाथ लगाते हैं स्पेशली उनके टॉयज़ वगैरह, उन्हें भी। देखिए, बच्चे जो टॉयज़ होते हैं ना, वो सबसे ज़्यादा खेलते हैं और उन्हीं हाथों को फिर वो अपने मुंह पे लगाते हैं, जिससे जर्म्स वो पूरे अंदर तक ले लेते हैं, जिसकी वजह से उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो मैं तो अपने बच्चों के टॉयज़ को टाइम टू टाइम क्लीन करती रहती हूँ। अगर आपके बच्चे फीडिंग करते हैं बॉटल से, तो आप बॉटल्स वगैरह भी बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हो इसकी मदद से। मतलब ये तो बहुत ही सही चीज़ है। इससे मैं ना सिर्फ अपने बच्चों के लिए यूज़ करती हूँ, बल्कि अपने घर में जो वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आते हैं ना, उन्हें भी क्लीन करती हूँ, क्योंकि भाई हम भी तो बीमार पड़ सकते हैं ना। तो इसलिए मैं इस लिक्विड क्लींजर को फ्रूट्स और वेजिटेबल के लिए स्पेशली यूज़ करती हूँ। बच्चों के टॉयज़ वगैरह हो गए, बच्चों की फीडिंग बॉटल्स हो गई या वाटर बॉटल्स भी हो गई, उन्हें भी आप इससे बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हो। मतलब बच्चों से रिलेटेड हर चीज़ को आप इससे धो सकते हो और उन सब चीज़ों को जर्म फ्री बना सकते हो। देखिए, मुझे ऐसा लगता है ना कि हम जहाँ पर रहते हैं यहाँ पर ऑर्गेनिक तो अब कुछ मिलता नहीं है, हर चीज़ में केमिकल्स भरे पड़े हैं। तो बच्चों को कुछ भी खिलाने से पहले आप उसे वॉश कर लीजिए लिक्विड क्लिनजर से, इससे आपकी टेंशन थोड़ी सी कम हो जाएगी और बच्चे जो वो जर्म्स खाने वाले थे ना वो नहीं खाएंगे, जिसकी वजह से उनकी तबीयत भी ख़राब नहीं होगी। तो ये लिक्विड क्लिनजर बड़े काम की चीज़ है, ना सिर्फ बच्चों के लिए बल्कि आपके घर के लिए भी।
LuvLap लिक्विड Cleanser आप बच्चों की एक्सेसरीज, टॉयज़, फ्रूट और वेजिटेबल पे यूज़ कर सकते हो। 100% फ्रूट ग्रेड इंग्रेडिएंट से ये बना है। इसे यूज़ करने की इंस्ट्रक्शंस इस पे मेंशन करी गई है। किल करता है ये हार्मफुल बैक्टीरियाज को और किसी भी तरीके के आर्टिफिशियल कलर्स इसमें नहीं है। जेंटल होने वाला है ये बच्चे की स्किन के लिए और बायोडिग्रेडेबल है।
कई लोग बहुत ज़्यादा कंप्लेन करते हैं कि हमारे छोटे बच्चों की तो भाई पेट ही ख़राब रहता है, मतलब उन्हें तो बार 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 तबीयत ख़राब होती ही रहती है। तो बच्चों की तबीयत ख़राब होने का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि वो अपने आसपास की जो अपने जितने भी टॉयज़ वगैरह हैं उन्हें बार बार अपने मुंह में लेते रहते हैं, जिसकी वजह से जर्म्स पेट तक पहुँच जाते हैं और तबीयत ख़राब हो जाती है। तो मैं तो आपको बोलूँगी कि आप इन दोनों प्रोडक्ट को डेफिनेटली ट्राई कीजिए। मैं तो जब भी, भी अब ट्रैवल भी कर रही होती हूँ ना, तो मैं ये लिक्विड क्लिनजर को स्पेशली अपने साथ लेके जाती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों की आदत है अपनी वाटर बॉटल अलग से रखने की, अपने सिपर्स को अलग से रखने की। तो इन्हें क्लीन करने के लिए मैं स्पेशली ये लिक्विड क्लिनजर अपने साथ लेके जाती हूँ, ताकि मुझे बिल्कुल टेंशन ना रहे कि बच्चों की सफ़र में तबीयत ख़राब ना हो जाए। तो मैं इसे अपने साथ हमेशा कैरी करती हूँ। तो आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो। लिंक मैं आपको दोनों का ही दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये अवेलेबल है अमेज़ॉन पे और LuvLap डॉट कॉम पे, आप चाहे तो दोनों में से कहीं से भी ले सकते हैं। I hope अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है, थोड़ा सा भी आपके लिए यूज़फुल रहा है, तो आप वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाओगे। Thank you, thanks for watching, bye.